नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं Big News Banka की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। amarpur शहर के सौंदर्यीकरण को लेकर चल रही कार्यों का banka एसडीएम मनोज कुमार चौधरी ने गुरुवार के दिन औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान banka एसडीएम मनोज कुमार चौधरी के साथ बीएसआर डीएसएल के DGM Rajkumar, team leader Krishna Kumar समेत अन्य कर्मी उपस्थित थे। मौके पर banka एसडीएम ने बस स्टैंड चौक पर स्थित भगवान बजरंगबली मंदिर का स्थानांतरण कार्य को लेकर नवनिर्मित मंदिर की गुणवत्ता आदि की बारीकी से जांच किया। मौके पर banka एसडीएम ने उपस्थित कर्मियों को नवनिर्मित मंदिर का निर्माण कार्य पूर्ण होने पर ही चौक पर स्थित मंदिर का स्थानांतरण करने का निर्देश दिया। बताते चले, अकबर नगर से amarpur होते हुए banka तक सड़क चौड़ी निर्माण कार्य किया जा रहा है। इसके साथ ही amarpur शहर की सौंदर्यीकरण कार्य भी तीव्र गति से किया जा रहा है, जिसको लेकर एसडीएम ने उपस्थित अधिकारियों के साथ आवश्यक विचार विमर्श किया। amarpur थाना क्षेत्र के बड़ी भेड़ा गांव में जमीन विवाद को लेकर हुए मारपीट में महिला समेत चार लोग जख्मी हो गए। जख्मी भिखारी शाह, इनकी पत्नी सुमित्रा देवी एवं पुत्र अमित शाह और सनोज शाह का प्राथमिकी उपचार रेफरल अस्पताल में किया गया। मामले को लेकर जख्मी सनोज शाह ने बताया कि गांव में मेरी निजी जमीन पर पंचानंद शाह अपने परिवार के साथ मिलकर जबरन दीवार दे रहे थे, जिसका विरोध करने पर पंचानंद शाह, मुनि शाह, प्रीतम शाह, रोशन शाह, पूरन शाह, सरिता देवी अन्य लोगों के साथ मिलकर लाठी डंडा से प्रहार करते हुए मेरे पिता को जख्मी कर दिया। जब मैं बीच बचाव करने गई तो सभी ने मिलकर मुझे, मेरी मां एवं मेरे भाई को भी पीटकर जख्मी कर दिया। मामले को लेकर जख्मी ने amarpur थाने में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई की मांग की है। प्रभारी थानाध्यक्ष राजीव रंजन ने बताया कि आवेदन के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है।
मतलब देवाल वहाँ जबरन दे रहा था। संचू हो गया, पूरन हो गया, पंचानंद हो गया, रोशन हो गया, मोहनी, प्रीतम।
जमीन विवाद था।
हाँ, जमीन मेरे जमीन में वो घर दे रहा था। मेरे पापा अकेले भाई में से अकेले है।
amarpur शहर के विभिन्न हिस्सों में दुर्घटनाओं का दौर निरंतर जारी है। आए दिन शहर के विभिन्न हिस्सों में लोग दुर्घटनाओं का शिकार होकर जख्मी हो रहे हैं। ताजा घटना बुधवार के दिन amarpur banka मुख्य पथ पर महगामा मोड़ के समीप घटित हुई, जहां अतीचक गांव से बाइक पर सवार होकर आ रहे युवक दुर्घटना का शिकार हो गया। स्थानीय लोगों की मदद से जख्मी युवक को इलाज के लिए amarpur रेफरल अस्पताल लाया गया। अस्पताल में पदस्थापित डॉक्टर ज्योति भारती ने जख्मी amarpur थाना क्षेत्र के सिझवा गांव निवासी नारायण मंडल का प्राथमिकी उपचार कर गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया। अस्पताल परिसर में जख्मी ने बताया कि अतीचक गांव से बाइक पर सवार होकर अपने गांव सिझवा आ रहा था, तभी महगामा मोड़ के समीप बाइक अनियंत्रित होकर पलट गई। जख्मी का उपचार कर रहे डॉक्टरों ने जख्मी की स्थिति चिंताजनक बताई है। Fullidumer प्रखंड के सातपुर पंचायत अंतर्गत सीनपुर गांव में banka anti litter task force के एएसआई उपेंद्र यादव के द्वारा चलाई गई छापेमारी अभियान के तहत 25 लीटर देसी शराब को जब्त करते हुए amarpur थाना परिसर लाया गया। मामले को लेकर एएसआई उपेंद्र यादव ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी सीनपुर गांव में धड़ल्ले से अवैध शराब की बिक्री किया जा रहा है। सूचना मिलते ही फोर्स के साथ उक्त गांव में छापेमारी अभियान चलाया गया। पुलिस वाहन को देखते ही शराब तस्कर फरार होने में कामयाब हो गया। घर की तलाशी लेने के बाद दो प्लास्टिक के गैलन में 25 लीटर देसी शराब एवं शराब बनाने का उपकरण बरामद किया गया। जब्त सामान को amarpur थाने को सुपुर्द कर दिया गया है। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष ने बताया कि फरार तस्कर के खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए कार्रवाई किया जा रहा है। छापेमारी अभियान में सिपाही नंद किशोर राम, सिपाही अमित कुमार, चालक हरिशंकर ठाकुर समेत अन्य फोर्स उपस्थित थे। तो अब तक के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।